अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है कि आप सब सही सलामत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ एक आप शाम को चाय के साथ भी इसे परोस सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही आसान रेसिपी है। आप इसे कबाब बोल सकते हैं और बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने तीन बॉयल आलू लिया है और इसे अच्छी तरह से मैश कर लेना है। मैं हाथों से मैश कर रही हूँ, आप चाहे तो ग्रेट कर सकते हैं ग्रेटर से। तो अच्छी तरह से मसल लेना है। तो इसके बाद मैं यहाँ पे आधा कप sooji डाल रही हूँ और डाल रही हूँ मैं एक प्याज कुटा हुआ, थोड़ा सा हरी मिर्ची और थोड़ा सा धनिया की पत्ती और आधा चम्मच chilli flakes डाल रही हूँ उसमें। और chilli flakes डालने के बाद मैं प्याज, हरी मिर्ची और हरा धनिया डाल रही हूँ कुटा हुआ और नमक डाल रही हूँ थोड़ा सा, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ तकरीबन आधा चम्मच। आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच amchur powder डाल रही हूँ। आप चाहे तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं अगर amchur powder नहीं है तो। और डाल रही हूँ एक अंडा। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप अंडा ना डालें, उसके बदले में थोड़ा सा बेसन डालें या फिर थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालें, लेकिन मैदा बिल्कुल ना डालें। मैदा डालने से बहुत ही सख्त बन जाते हैं, खाने में टेस्टी बिल्कुल नहीं होते हैं। तो थोड़ा सा बेसन या थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डालें अगर आप वेजिटेरियन हैं। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो इस डो को ज़्यादा सख्त ना होनी चाहिए, थोड़ा सा नरम रखना चाहिए क्योंकि हमने इसमें sooji डाली थी। तो मिक्स करने के बाद मैं एक बॉल तैयार कर रही हूँ उसमें। तो आपको बड़ा साइज़ या छोटा साइज़ बनाना है, ये आप पर डिपेंड करेगा। तो मैंने थोड़ा सा बड़ा कर लिया है और हाथों से थोड़ा एक शेप दे रही हूँ मैं, हार्ट शेप, हाथों से चपटा करके। तो आप कोई भी शेप दे सकते हैं, राउंड शेप या ओवल शेप। तो मैं हार्ट शेप दे रही हूँ। तो इसी तरह धीरे धीरे हाथों से चपटा करके एक शेप देना है।
तो इसी तरह मैंने सारे कबाब तैयार कर लिया है। आप चाहे तो इसे फ्रीज़ में रख सकते हैं अभी और दो तीन दिन तक फ्रीज़ में रख सकते हैं, बाद में आप निकाल के फ्राई कर सकते हैं। तो मैं अभी फ्राई कर रही हूँ। इसके लिए मैंने तेल गरम कर लिया है और तेल ज़्यादा गरम ना करें और लो टू मीडियम हीट पर इसे फ्राई करें, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएंगे। और दोनों तरफ ब्राउन होने तक इसे धीरे धीरे फ्राई करते रहें। ये बहुत ही आसान रेसिपी है। आप इफ्तार में इसे सर्व कर सकते हैं, पेश कर सकते हैं या फिर शाम को चाय के साथ भी परोस सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो एक साइड ब्राउन होने के बाद मैं पलट रही हूँ इसे। तो इसे धीरे धीरे फ्राई करते रहें, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएंगे तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। और sooji है, sooji को पकाना भी ज़रूरी है और अंडा भी डाली है तो इसे अच्छी तरह से पकाना ज़रूरी है अंदर से। तो बहुत ही कम आंच पर इसे फ्राई करते रहें। तो आप देख रहे हैं मैंने दोनों साइड ब्राउन हो गया है मेरी जो कबाब है। तो इसी तरह फ्राई करें। तो मैं इसे तेल से अभी निकाल रही हूँ। आप इसे हाफ फ्राई करके भी फ्रीज़ में रख सकते हैं और फिर बाद में निकाल के फुल फ्राई करके खा सकते हैं। तो इसी तरह आप इसे गर्मा गर्म टोमेटो सॉस या फिर इमली की चटनी के साथ परोसे। इफ्तार के टाइम आप परोस सकते हैं या फिर शाम को चाय के साथ भी आप इसे परोस सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगे। फिर एक नई रेसिपी के साथ आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक आप खुश रहे और स्वस्थ रहे। अल्लाह हाफिज़।